सभी बच्चों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए ना बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा अच्छा क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो सभी टीचिंग सब्जेक्ट वालों के लिए इम्पोर्टेंट है। Bloom Taxonomy आपने पढ़ा भी होगा। Bloom Taxonomy सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सिलेबस के अंदर है और सभी टीचिंग सब्जेक्ट वालों के लिए, ठीक है। तो बड़ा ही अच्छा है, इसको करते हैं आज हम Bloom Taxonomy, ठीक है बच्चों। अब Bloom Taxonomy है, पहले वो बता देता हूँ मैं आपको। टैक्सोनॉमी से अभिप्राय है हमारा वर्गीकरण करने की विधि, यानी जो टैक्सोनॉमी है, टैक्सोनॉमी का अर्थ क्या है बच्चों? वर्गीकरण करने की विधि, वर्गीकरण करने की विधि, ठीक है, वर्गीकरण करने की विधि आया समझ में? वर्गीकरण करने की विधि सबसे पहले उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में, उन्नीस सौ उनचास में अमेरिकन कॉलेजों और विश्वविद्यालयों के परीक्षक ने एक टैक्सोनॉमी, एक ग्रुप को संगठित किया था। किसने किया था उन्नीस सौ उनचास में? अमेरिका में। अमेरिका में वहाँ के जो कॉलेज थे और वहाँ के जो यूनिवर्सिटीज़ थी। इस समूह ने कुछ वर्षों के अध्ययन और संगोष्ठियों को आयोजित करने के बाद अनुदेशनात्मक उद्देश्यों का एक विस्तृत वर्णन तैयार किया। अनुदेशनात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण, अनुदेशनात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण तैयार किया और इस दिशा में ब्लूम तथा उसके सहयोगियों ने, बी एस ब्लूम, पूरा नाम क्या है, बी एस ब्लूम तथा उसके सहयोगियों ने शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया। इसका शिक्षा के क्षेत्र में विशेष महत्व है। ब्लूम द्वारा जो अनुदेशनात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया गया बहुत ही स्पष्ट और सरल, बहुत ही स्पष्ट और सरल है। ब्लूम के उद्देश्यों के वर्गीकरण में शिक्षक, विशेषज्ञ, शिक्षक, विशेषज्ञ और अनुसंधानकर्ता, अनुसंधानकर्ता, ये तीन व्यक्तियों का इसमें इन्होंने वो किया है। और पाठ्यक्रम और मूल्यांकन की समस्या को सुलझाने में, पाठ्यक्रम और मूल्यांकन की समस्या, समस्याओं को सुलझाने में सुलझाने में अनुदेशात्मक उद्देश्यों का प्रयोग किया। शैक्षिक वातावरण में संप्रेषण को सरल और रोचक बनाने में ये जो उद्देश्य है महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है बच्चों, अब इस वर्गीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या थे? वर्गीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या थे? ठीक है, क्या थे इसको डिस्कस करेंगे। एक तो सरलता से जटिलता की ओर, सरल से जटिल। ठीक है, पहले सरल मतलब पहले बच्चे को आसान चीज़ें बताई जाए, उसके बाद उनको जटिलता की ओर लेके जाए। दूसरा पॉइंट है व्यवस्थित व्यवहारों की सूची, व्यवस्थित व्यवहारों की सूची। तीसरा पॉइंट आ जाता है बच्चों, दो या दो से अधिक विद्यालयों का शैक्षिक क्षेत्रों के आधार पर तुलनात्मक अध्ययन, तुलनात्मक अध्ययन। उसके बाद प्रभावशाली संप्रेषण, प्रभावशाली संप्रेषण। उसके बाद प्रश्नों का निर्धारण, प्रश्नों का निर्धारण, शिक्षण विधियाँ, शिक्षण विधियाँ और मूल्यांकन। ये कुछ उद्देश्य थे जो Bloom Taxonomy के आधार पे जो वर्गीकरण किया गया उसके आधार पर इन उद्देश्यों को निर्धारित किया गया। अब जो Bloom Taxonomy है, ब्लूम के अनुदेशात्मक उद्देश्य का वर्गीकरण बहुत ही उपयुक्त और प्रभावशाली ढंग से किया ब्लूम ने। पाठ्यक्रम निर्माता विशिष्ट उद्देश्यों को निर्धारित करते समय इन शैक्षिक उद्देश्यों के वर्गीकरण की सहायता ले सकते हैं। ब्लूम के अनुसार व्यवहार के तीन पक्ष होते हैं। ब्लूम के अनुसार व्यवहार के तीन पक्ष होते हैं। अब वो कौन कौन से हैं? एक तो है ज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक, कॉग्निटिव, कॉग्निटिव डोमेन। ठीक है, कॉग्निटिव डोमेन क्या होता है? इस पक्ष का सीधा संबंध हमारे दिमाग, हमारे माइंड से होता है। सीधा संबंध हमारे दिमाग या हमारे माइंड से होता है और इसमें वो उद्देश्य शामिल होते हैं जिनका संबंध ज्ञान के प्रत्यास्मरण, रिकॉल, पहचान, रिकॉग्निशन तथा बौद्धिक योग्यता या कौशल के विकास। इस पक्ष में मुख्य केंद्र पाठ्यक्रम का विकास होता है और इसका विकास करते समय उद्देश्यों को अधिक से अधिक स्पष्ट किया जा सकता है, अधिक से अधिक एक्सप्लेनेशन। ठीक है, दूसरा पॉइंट आता है हमारा भावात्मक, अफेक्टिव, अफेक्टिव डोमेन। अफेक्टिव डोमेन भावात्मक पक्ष का संबंध दिल से होता है, हार्ट से। इस पक्ष में वो उद्देश्य शामिल होते हैं जो हमारी रुचि, हमारे दृष्टिकोण, हमारे मूल्यों में परिवर्तन का वर्णन करते हैं। इन उद्देश्यों को व्यवहारों में वर्णित करना कठिन है। और तीसरा हमारा जो होता है क्रियात्मक, साइकोमोटर डोमेन, साइकोमोटर डोमेन। इस वर्गीकरण का तीसरा पक्ष क्रियात्मक पक्ष है। इसका संबंध शारीरिक अंग जो हमारे बॉडी ऑर्गन्स हैं उससे होता है। शारीरिक क्रियाओं का प्रशिक्षण देना ही इसका उद्देश्य है। इस पक्ष के उद्देश्य से कौशल विकास में वृद्धि होती है और यही कौशल आगे चलकर व्यावसायिक और औद्योगिक प्रशिक्षण में बहुत महत्व रखते हैं। ठीक है, तो पहले का तो माइंड से हो गया संबंध, दूसरे का हार्ट से हो गया और तीसरे का हो गया बॉडी ऑर्गन्स। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया। अब नेक्स्ट चलते हैं। इसका जो उद्देश्य है, उसका जो वर्गीकरण है वो किस प्रकार से किया है इन्होंने। जो भावा ज्ञानात्मक पक्ष है हमारा, इसका एक ना मैं आपके सामने एक चार्ट बना रहा हूँ, ठीक है, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक।
ठीक, अब जो ज्ञानात्मक में आता है वो क्या आता है? ज्ञान, नॉलेज। दूसरा क्या आता है? बोध, बोध कॉम्प्रिहेंशन। तीसरा क्या आता है? प्रयोग, एप्लीकेशन। चौथा क्या आता है? विश्लेषण, एनालिसिस। पांचवें नंबर पे क्या आता है? संश्लेषण, सिंथेसिस। और छठे नंबर पे आता है मूल्यांकन। ठीक है, छठे पे आता है मूल्यांकन, इवैल्यूएशन। अब भावात्मक में क्या आता है? आग्रहण या ध्यान, ध्यान, अटेंडिंग, प्रतिक्रिया, रिस्पॉन्स, आकलन, वैल्यूइंग, संगठन, ऑर्गेनाइजेशन, मूल्यों का चरित्रीकरण, चरित्रीकरण, करेक्टराइजेशन ऑफ वैल्यूज। और क्रियात्मक पक्ष में क्या आता है? सहज क्रियात्मक अंग संचालन, सहज क्रियात्मक अंग संचालन, रिफ्लेक्स मूवमेंट्स। ठीक है, आधारभूत अंग संचालन, आधारभूत अंग संचालन, बेसिक मूवमेंट्स, शारीरिक योग्यताएं, फिजिकल एबिलिटीज, को प्रत्यक्षीकरण, योग्यताएं, परसेप्चुअल एबिलिटीज, कौशल युक्त अंग संचालन, कौशल युक्त अंग संचालन, स्किल्ड मूवमेंट्स, स्किल्ड मूवमेंट्स। और लास्ट आता है सांकेतिक संप्रेषण, सांकेतिक संप्रेषण, नॉन डिस्कसिव कम्युनिकेशन। तो ये हमारे तीन उद्देश्य हैं ब्लूम के द्वारा दिए गए, भावात्मक, ज्ञानात्मक और क्रियात्मक। और इन तीनों को फिर हमने आगे इसके जो भी वर्गीकरण किया आपके सामने है। अब उसके बाद फिर हमने क्या करना है इस पेपर के अंदर, एग्ज़ाम में मान लो आपका क्वेश्चन कैसे आएगा, Bloom Taxonomy क्या है और Bloom Taxonomy में जो भी उद्देश्य दिए गए हैं उनको एक्सप्लेन कीजिए। तो अब हमने क्या करना है, जैसे ज्ञानात्मक पक्ष है, ठीक है, ज्ञानात्मक, तो ज्ञानात्मक यानी ब्लूम ने ज्ञानात्मक पक्ष पर अधिक बल दिया और कहा कि बौद्धिक जो योग्यताएं हैं, इसको ध्यान रखना, जो बौद्धिक योग्यता के विकास के लिए ज्ञानात्मक पक्ष महत्वपूर्ण है। उन्होंने ज्ञानात्मक पक्ष के अनुदेशात्मक उद्देश्यों को सरल से कठिन की ओर, निम्न से उच्च की ओर, ठीक है, विभाजित किया है। हमारे ये छः इसमें इसने वो कर दिया। अभी इनको छः को, ये जो सिक्स पॉइंट्स है ना, इनको हमने अब एक्सप्लेन करना है। मैं लिख नहीं रहा हूँ लेकिन एक्सप्लेन करना है, और एक्सप्लेन में मैं साथ के साथ आपको बताता रहता हूँ, बताता रहूँगा, ठीक है। अब पहला पॉइंट हम लिखेंगे नॉलेज। नॉलेज में क्या आता है, ज्ञान से तात्पर्य उस व्यवहार से है जो विषय वस्तु, विचार या क्रिया को स्मरण करने पर बल देता है। यह स्तर ज्ञान प्राप्त करने का सबसे निम्न स्तर है और इस स्तर के अनुसार अनुदेशनात्मक उद्देश्यों से अभिप्राय है विभिन्न विषयों के अंतर्गत पढ़ाए जाने वाले तथ्य, सिद्धांत, नियम, विधियाँ, संरचना आदि के पुनः स्मरण या रिकॉल या पहचान करने से। आपको समझ में आया? नॉलेज में केवल क्या करना है? जो भी नियम हैं, तथ्य हैं, सिद्धांत हैं, जो विषयों के अंतर्गत पढ़ाए जाने वाले हैं, केवल उनकी पहचान करना। फिर इसमें क्या है कि जैसे मान लो उदाहरण है, विद्यार्थी को आर्थिक विकास के अर्थ और परिभाषा के बारे में ज्ञान देना। विषय सामग्री की दृष्टि से ज्ञानात्मक पक्ष को हम कुछ ढंग से विभाजित भी कर सकते हैं। विशिष्टताओं का ज्ञान, पहला पॉइंट मान लो, विशिष्टता का ज्ञान। विशिष्टताओं के ज्ञान का अर्थ है विशिष्ट शब्दावली, तथ्य, सूचना, प्रतिस्मरण, उनका रिकॉल और विशिष्टताओं का ज्ञान। अब मान लो शब्दावली का ज्ञान आ गया जैसे, ठीक है, मान लो शब्दकोश होता है जो हमारा, उसका ज्ञान आ गया, विशिष्ट तथ्यों का ज्ञान आ गया उसमें, और उसमें विशिष्टताओं से संबंधित उपाय या साधनों का ज्ञान आ गया, यानी परंपराओं का ज्ञान आ गया। हमारी जो भी मान लो परंपराएं होती हैं, दिशाएं होती हैं, गतियाँ होती हैं, वो शामिल होती हैं। कार्य पद्धति का ज्ञान आ गया, सार्वभौमिक या अमूर्त प्रत्ययों का ज्ञान आ गया, सामान्यीकरण के नियमों का ज्ञान आ गया, कार्य पद्धति का ज्ञान आ गया, मानदंडों का ज्ञान आ गया, सिद्धांत व रचनाओं का ज्ञान आ गया। यानी कि इस पॉइंट के अंदर हर प्रकार का ज्ञान केवल बताना, ठीक है। अब हमारा दूसरा पॉइंट आता है बोध, कॉम्प्रिहेंशन। ज्ञान के बिना बोध नहीं हो सकता। पहले आपने किसी चीज़ का ज्ञान कराया तो ज्ञान के बगैर बोध हो नहीं सकता। तो ज्ञान हुआ, उसके बाद बोध। बोध के लिए ज्ञान आवश्यक आधार है। यह स्तर ज्ञान स्तर से उच्च होता है और इस स्तर के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए विद्यार्थियों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान का पुनः स्मरण और पहचान करना आवश्यक होता है। इस स्तर पर विद्यार्थी पुनः स्मरण और स्मरण और पहचान की सहायता से तथ्यों में संबंध देखता है, ठीक है। अब उसके बाद थर्ड एप्लीकेशन, प्रयोग। प्रयोग के लिए ज्ञान और बोध। देखो पहले यहाँ पे हमने ज्ञान किया, फिर बोध में हमने उसको समझना शुरू किया। अब आती है बात प्रयोग करने की। तो प्रयोग के लिए ज्ञान और बोध दोनों जरूरी हैं। यह स्तर ज्ञान और बोध से उच्च स्तर है। इस स्तर के अंतर्गत विद्यार्थी प्राप्त किए गए ज्ञान को अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करता है। बच्चे को आपने सिखाया झूठ नहीं बोलना, बच्चे को आपने सिखाया चोरी नहीं करना, बच्चे को ज्ञान हुआ, फिर आपने उसका बोध कराया, बोध कराया, उसको समझाया उस चीज़ को, उसके बाद बच्चा उसको अपने जीवन के अंदर प्रयोग करके देखता है, ठीक है। अब उसके बाद प्रयोग आ गया। छात्रों की कमजोरियों का निदान होता है इससे। विद्यार्थी अपने दैनिक जीवन में जो भी रूपरेखा तैयार करता है और समस्याएं आती हैं तो उन समस्याओं का हल निकालने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, एप्लीकेशन में आ गया। उसके बाद आता है एनालिसिस, विश्लेषण। अब विश्लेषण क्या होता है? विश्लेषण ज्ञान, बोध और प्रयोग से भी ऊंचा है। इस स्तर के अंदर तथ्य, नियम और सिद्धांतों का विश्लेषण करना सम्मिलित होता है। इसमें सामग्री को उसके तत्व में बांटने को महत्वपूर्ण माना जाता है। विभाजित किए हुए तत्वों में आपसी संबंधों की खोज और जिन तरीके से वह संगठित हैं किए जाते हैं, सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, तत्वों का विश्लेषण किया जाता है, तत्वों का विश्लेषण किया जाता है, संबंधों का विश्लेषण किया जाता है। ठीक, उसके बाद आता है हमारा संश्लेषण, सिंथेसिस। पहले चारों स्तरों से ये फिर ऊंचा स्तर है। इसमें विभिन्न तत्वों को एक नए रूप में व्यवस्थित किया जाता है। संश्लेषण में है कि पुराने जो तत्व हैं हमारे, उनको एक नए रूप में व्यवस्थित किया जाता है। पहले चार स्तरों के उद्देश्यों की प्राप्ति के पश्चात सीखी गई जो पाठ्य सामग्री है उसको तथ्य, नियम और सिद्धांत को नए रूप में व्यवस्थित करने की एक नई योजना संश्लेषण के अंदर, सिंथेसिस के अंदर बनाई जाती है। ठीक है, उसके बाद मूल्यांकन। अब मूल्यांकन क्या है? ज्ञानात्मक पक्ष का अंतिम और सबसे, मतलब इनसे भी ऊंचा, सबसे और इनसे भी ऊंचा स्तर है। अब मूल्यांकन में क्या है? इसमें पाठ्य सामग्री के जो तत्व हैं, नियम हैं, सिद्धांत हैं, उसमें आलोचनात्मक दृष्टि अपनाई जाती है और निर्णय लेने में परिमाणात्मक व गुणात्मक विधियों को प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये आ गया आपका। उसके बाद ऐसे ही हमने भावात्मक पक्ष को भी एक्सप्लेन करना है। भावात्मक भावात्मक पक्ष के अंदर, भावात्मक पक्ष के अनुदेशनात्मक उद्देश्यों से तात्पर्य विद्यार्थियों की भावना और मूल्य में परिवर्तन लाना है। ठीक है, उसके बाद पहला जो इसका पॉइंट आता है वो है ध्यान देना, अटेंटी अटेंडिंग। अब अटेंडिंग क्या है? यह इस पक्ष का सबसे प्राथमिक स्तर है। ग्रहण करना भी, इसको रिसीविंग भी बोलते हैं हम, ठीक है, रिसीविंग भी हम कह सकते हैं, अग्रहण। अब विद्यार्थियों की ग्रहण करने की इच्छा, इस पर सीधा संबंध विद्यार्थियों की संवेदना से है जो किसी क्रिया से उत्पन्न होती है। भावात्मक पक्ष के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए सबसे पहले मूल्यों की अनुभूति करानी होती है। अनुभूति के लिए उद्दीपक का होना जरूरी है और विद्यार्थी इस उद्दीपक के प्रति आकर्षित होते हैं। उनके जो रिस्पॉन्स, उनकी जो प्रक्रिया है, इसके द्वारा रुचि, अभिवृत्ति, मूल्य और विचारों का विचारों का संचार किया जाता है। उसके बाद आता है रिस्पॉन्स। पहले बच्चे ने कुछ रिसीव किया, आपने जो पढ़ाया रिसीव किया, उसके बाद आते हैं उसकी प्रतिक्रिया क्या है। ग्रहण करना प्रतिक्रिया की पहली आवश्यकता है। यह विद्यार्थियों की उचित प्रतिक्रिया से संबंधित है। जब विद्यार्थियों में मूल्यों के प्रति आकर्षण व ग्रहण करने की इच्छा उत्पन्न होती है, उसे ग्रहण करने के लिए प्रतिक्रिया करते हैं, वो रिस्पॉन्स देते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा आकलन, वैल्यूइंग। इस स्तर के लिए आग्रहण या प्रतिक्रिया दोनों उस स्तर का आधार जरूरी है। ठीक, जब विद्यार्थी किसी मूल्य के प्रति आकर्षित हो जाते हैं तो उसे ग्रहण करने की इच्छा करते हैं, उसे ग्रहण करने के लिए प्रतिक्रिया करते हैं। ठीक है, मूल्यों को स्वीकारने की प्रतिक्रिया करते हैं, मूल्यों को वरीयता क्रम देते हैं, मूल्यों के प्रति प्रतिबद्धता, कमिटमेंट टू वैल्यू, मतलब यहाँ पे वो रखते हैं। उसके बाद आता है हमारा संगठन, ऑर्गेनाइजेशन। इस स्तर के उद्देश्य पहले तीनों स्तरों से ज़्यादा उच्चतर हैं और उन पर आधारित होते हैं। इससे प्राप्ति से पहले तीनों स्तरों के उद्देश्यों की प्राप्ति के बाद ही यह हो सकती है। ठीक है, ये तीनों की उद्देश्य की प्राप्ति के बाद ही ये हो सकती है। कई परिस्थितियों में ग्रहण किए गए मूल्यों में टकराव की अनुभूति होती है। वह इस टकराव को समन्वय या संप्रत्यों के स्पष्टीकरण के लिए रोकता है ताकि मूल्यों का संगठन हो सके। उसके बाद है मूल्यों का चारित्रीकरण। भावात्मक उद्देश्यों का यह सबसे उच्च स्तर है और इस स्तर के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए पहले वाले सभी स्तर की आवश्यकता होती है। इस स्तर के उद्देश्यों के द्वारा विकसित मूल्यों, विकसित जो मूल्य हैं, विकसित मूल्यों के सभी स्तरों के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आवश्यक है और विद्यार्थी के चरित्र पर इस उद्देश्य में बल दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद हमारा फिर आ जाता है क्रियात्मक पक्ष। पर्यावरण के साथ प्रभावशाली ढंग से समायोजन स्थापित करने के लिए विद्यार्थी का क्रियात्मक पक्ष का होना जरूरी है। क्रियात्मक पक्ष में वे अनुदेशनात्मक उद्देश्य शामिल होते हैं जिसका संबंध शारीरिक और क्रियात्मक कौशलों से होता है। यद्यपि इस पक्ष का विस्तृत एवं मानकीकृत वर्गीकरण तैयार नहीं हो सका, फिर भी क्रियात्मक पक्ष से संबंधित अनुदेशनात्मक उद्देश्यों के बारे में दवे, सिम्पसन और हैरो ने भी वर्गीकृत वर्गीकृत किया है। ठीक है, तो ये इसमें आ जाता है। अब इसमें इसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेंगे। सहज क्रियात्मक अंग संचालन। कुछ कुछ ऐसी क्रियाएं होती हैं जो स्वाभाविक होती हैं और यह स्वयं ही घटित होती रहती हैं, इन्हें सहज क्रियाएं कहती हैं। वे स्वचालित तंत्रिका तंत्र व मस्तिष्क द्वारा संचालित और नियंत्रित होती हैं। ये क्रियाएं हैं जैसे छींक आना, सहज मतलब अपने आप ही हो जाती हैं। सहज छींक आना, पलक झपकना, हाथ पर मक्खी बैठने पर दूसरे हाथ का दूर हटाना, तो ये सहज क्रियाएं आ जाती हैं। उसके बाद है आधारभूत अंग संचालन। आधारभूत अंग संचालन बालक विद्यार्थी या बालक या विद्यार्थी में स्वाभाविक आधारभूत अंग संचालन संबंधी क्रियाएं होती हैं। किसी प्रकार का आदेश मिलते ही वह क्रियाएं करता है, परंतु इन क्रियाओं पर अधिक देर तक नियंत्रण नहीं रखता। उसके बाद आता है हमारा शारीरिक योग्यताएं। इस स्तर का मुख्य उद्देश्य अंग संचालन संबंधी क्रियाओं में परिपक्वता लाना है और बालक की शारीरिक योग्यताओं का विकास करना है। शारीरिक योग्यता के अनुसार छात्र जीवन की कठिनाइयों का सामना करता है और वातावरण के साथ तालमेल करता है। उसके बाद आता है प्रत्यक्षीकरण। प्रत्यक्षीकरण परसेप्चुअल एबिलिटीज। प्रत्यक्षीकरण योग्यताओं को अर्जित करने के लिए पेशीय क्रियाएं और शारीरिक क्रियाएं का आधार करती हैं। यह योग्यताएं बालक की ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियों के सामंजस्य पर निर्भर करती है। जैसे बालक स्पर्श करके, देखकर, सुनकर, सूंघ कर ज्ञान को अर्जित करता है, ये प्रत्यक्षीकरण कहलाता है। उसके बाद है कौशल युक्त अंग संचालन। कौशल युक्त अंग संचालन, इन क्रियाओं के लिए बालक को प्रशिक्षण लेना पड़ता है, फिर अभ्यास करना पड़ता है, तभी वह कौशल युक्त अंग संचालन संबंधी क्रियाओं को प्रभावी ढंग से संपन्न करता है। जैसे संगीत के अंदर कौशल, नृत्य, डांस हो गया, ठीक है, और वाद्य कौशल, तैराकी आदि कौशलों में बालक अभ्यास से ही पारंगत होता है, यानी जिसमें हमें मेहनत करनी पड़ती है। और लास्ट आता है सांकेतिक संप्रेषण। सांकेतिक संप्रेषण वह व्यवहार है जिसके द्वारा विद्यार्थी बिना कुछ बोले ही अपने भावों को पूर्ण कुशलता से अभिव्यक्त करता है। जैसे बालक फिल्म देखने के पश्चात नायक के द्वारा जो नृत्य, जो डांस किया गया है, सांकेतिक संप्रेषण के द्वारा प्रदर्शित करता है, मतलब हाव भाव ऐसे ही आ जाते हैं, ठीक है। तो ये ब्लूम के द्वारा दिया गया जो वर्गीकृत उद्देश्य थे, ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, और हमने ये करना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और इसमें हम कल फिर दोबारा से और भी क्वेश्चन लेके आएंगे। और अगर आपको ये समझ में आया हो, अगर मेरा पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगता हो, तो जो मेरी वीडियो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, ताकि मैं आगे भी आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चन, अच्छे अच्छे टॉपिक लेके आऊँ जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के लिए ज़रूरी है, ठीक है। और इसके अंदर ही अभी ये क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ, इसके अंदर थोड़े पॉइंट और आते हैं, वो फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। Thank you.